हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Tech Laundry. दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में इसी टॉपिक पे मैंने जो वीडियो बनाया था उसमें आपको मैंने बताया था किस तरह से आप अपनी girlfriend ki chat को हाइड कर सकते हैं, प्राइवेट कर सकते हैं, जो कि आपके पेरेंट्स से छिपा रहे। इस वीडियो में भी मैं आपको दो ट्रिक बताऊंगा जिससे आप अपनी girlfriend ki chat को हाइड कर सकते हैं, प्राइवेट कर सकते हैं। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, आखिर तक देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम व्हाट्सएप पे जाएंगे। ये हमारा व्हाट्सएप यहाँ पर है। ये ओरिजिनल वाला जो गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड किया हुआ है उसी व्हाट्सएप पे मैं पहले आपको बताऊंगा। ये देखिए, मैं व्हाट्सएप पर आ गया हूँ। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आप girlfriend ki chat को हाइड कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करते हैं, चैट को सेलेक्ट करते हैं। मान लीजिए ये दो चैट मैंने सेलेक्ट कर लिया और इसको आर्काइव कर दिया। आर्काइव करते ही मेन पेज से दोनों चैट हटकर हाइड हो गया है, आर्काइव फोल्डर में चला गया है। फिर क्या है, कोई भी आपका व्हाट्सअप ओपन करता है तो नॉर्मली इस आइकन को, आर्काइव वाला आइकन को इग्नोर कर सकता है। लेकिन सपोज that किसी ने आर्काइव फोल्डर खोल लिया तो क्या होगा, तब तो हमारी चोरी पकड़ी जाएगी। तो अब इससे बचने का क्या उपाय है, तो इससे बचने का भी एक ट्रिक है जो मैं आपको अब बताने जा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। इसके लिए क्या करेंगे, ये आर्काइव फोल्डर को मैं चैट के सबसे नीचे ले जाऊंगा। जैसे देखिए ये मेरा जो सात भाई टू जो है इसके नीचे मैं वो चैट ले जाऊंगा। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं आर्काइव को नीचे कैसे ले जाते हैं आर्काइव फोल्डर को। सबसे पहले मैं आर्काइव फोल्डर को ही ओपन करूंगा। इसके लिए यहाँ सबसे ऊपर में देखिएगा थ्री डॉट बना हुआ है, ये थ्री डॉट को क्लिक करेंगे। देखिए आर्काइव सेटिंग है, इसको क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखिए कीप चैट आर्काइव, यहाँ पे लिखा हुआ है archive chats will remain archived when you receive a new message. इसको आप जैसे ऑफ करोगे तो वहाँ से आपका आर्काइव फोल्डर जो है नीचे चला जाएगा। चलिए आपको दिखाते हैं। ये देखिए सामने आपका आर्काइव फोल्डर नहीं है, वो नीचे चला गया यहाँ। तो ज़्यादातर चांसेस है इस फोल्डर को सब इग्नोर कर देंगे, इसे कोई ओपन नहीं करेगा। अब चलिए मैं आपको दूसरा ट्रिक बताता हूँ। इस ट्रिक को जानने के लिए आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का सहारा लेना पड़ेगा। मैं बात करने जा रहा हूँ Gb WhatsApp की। ऐसे व्हाट्सअप को मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप यूज़ करें, इसमें आपका डाटा चोरी होने का ख़तरा है। चलिए व्हाट्सअप को ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं कि क्या मैं आपको बताने जा रहा हूँ, किस तरह से आप अपनी girlfriend ki chat को हाइड कर सकते हैं। मैं ये Gb WhatsApp open कर लेता हूँ।
अब आप देखेंगे सबसे ऊपर व्हाट्सअप जो लिखा है उसको आप क्लिक करेंगे, उसको टच करेंगे। उसको टच करते ही देखिए यहाँ पे पैटर्न, पिन और फिंगरप्रिंट डालने का ऑप्शन आ गया है। तो मैं यहाँ नॉर्मली पैटर्न डाल देता हूँ, फिंगरप्रिंट नहीं डालते हैं, थर्ड पार्टी ऐप है। वी ये मैं डाल देता हूँ। अभी क्या है, कोई भी चैट मैं यहाँ से सेलेक्ट करके उसे हाइड कर सकता हूँ। कैसे हाइड करेंगे चलिए आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले मैं हम एक चैट को सेलेक्ट करेंगे। मान लीजिए मैंने इनका चैट सेलेक्ट कर लिया। सबसे ऊपर देखिए थ्री डॉट दिख रहा है, इसको क्लिक करेंगे, हाइड चैट को क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो लॉक आया है इसमें वही वाला पैटर्न देंगे जो मेरा हाइड इन फोल्डर में मैंने दिया है। तो यहाँ पे इस तरह से पैटर्न देंगे, चैट हमारा चला गया, यहाँ से उठकर उस फोल्डर में जाकर सेव हो गया। अभी क्या है कि वो चैट को देखने के लिए यहाँ पे क्लिक करना होगा, फिर ऐसे करके इसको पासवर्ड देना होगा। अब देखिए ये चैट हमारा यहाँ आ गया। सपोज़ that इस चैट का आपको नोटिफिकेशन भी नहीं चाहिए, इसके लिए क्या करेंगे, इनका चैट ऐसे ओपन करेंगे, थ्री डॉट में जाएंगे, अब म्यूट कर देंगे, म्यूट नोटिफिकेशन ऑलवेज, ऑलवेज करके ओके कर देंगे। इनसे जो भी मेरा मैसेज आएगा वो शो नहीं होगा। जब तक मैं इस फोल्डर में घुस के देख ना लूँ तब तक मुझे भी पता नहीं चलेगा कि उनका मैसेज आया है। तो है ना ये भी एक कमाल का ट्रिक। दोस्तों तो आपको हमारा ये ट्रिक कैसा लगा comment करके ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज के लिए इतना ही, thank you.